दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप मध्य प्रदेश शिक्षक वर्ग तीन के लिए आपने फॉर्म भरा था तो उसकी फ़ाइनल मेरिट सूची जारी हो गई है। तो आपको प्राथमिक शिक्षक वर्ग तीन के लिए अपना अपनी चॉइस फिलिंग किस तरीके से करनी है तो स्टेप बाय स्टेप मैं बताऊंगा, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, कैसे आपको अपनी चॉइस फिलिंग करना है सही तरीके से। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर टीआरसी लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश डीपीआई की ये ऑफिशियल साइट खोल लेना है। फिर यहाँ पर आपको प्राथमिक शिक्षक वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपके सामने इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको नीचे की साइड में जाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शाला का विकल्प चयन, तो यहाँ पर 1 मार्च 2023 से स्टार्ट है। आप इसे 6 मार्च 2023 तक अपनी शाला का विकल्प चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों किन किन कैटेगरी को यहाँ पर आप देख सकते हैं, प्राथमिक शिक्षक शाला विकल्प चयन हेतु अभ्यर्थियों की सूची। तो यहाँ पर आपको प्राथमिक शिक्षक भर्ती 2023-24 हेतु नवीन सूचना, तो यहाँ पर इस पीडीएफ को डाउनलोड करके इस पर क्लिक करके यहाँ से आपको डिटेल से देख लेना है कि आपका सूची में नाम आया है या नहीं आया है। तो यहाँ पर आप कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे, अपनी जो भी कैटेगरी है, जैसे अनरिजर्व है, यहाँ पर आप गेस्ट फैकल्टी से फॉर्म अप्लाई किया था आपने या फिर नॉन गेस्ट फैकल्टी, जैसे नॉन गेस्ट फैकल्टी तो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, ये कैप्चा कोड को फिल करेंगे और शो डिटेल्स पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर दोस्तों प्राथमिक शिक्षक शाला विकल्प चयन हेतु अभ्यर्थियों की सूची पूरी आ जाएगी। जो भी यहाँ पर आपका जो इसके स्कोर कार्ड है, यहाँ पर रोल नंबर और यहाँ पर नेम और ये कैटेगरी, वो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको चॉइस फिलिंग करके दिखाता हूँ, तो वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा। तो यहाँ पर आपको कैंडिडेट लॉगिन साइन अप वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपके सामने यूज़र लॉगिन का पेज ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इससे रिलेटेड आगे भी आपको वीडियो मिल सके। तो दोस्तों यहाँ पर आपने अगर अपना यूज़र नेम नहीं बनाया है, साइन अप नहीं किया है, तो यहाँ पर आपको प्राथमिक शिक्षक सेलेक्ट करना है। आप सबसे पहले साइन अप करेंगे यहाँ से, अगर आपने साइन अप कर लिया है तो यहाँ पर लॉगिन करेंगे, प्राथमिक शिक्षक सेलेक्ट करके यहाँ पर अपना रोल नंबर डालेंगे और यहाँ पर अपना पासवर्ड और ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे और लॉगिन बटन पर क्लिक करेंगे। इसे लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर आपका डेटाबेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपकी सारी जो डिटेल्स है वो आ जाएगी। तो यहाँ पर आपको प्राथमिक शिक्षक के लिए शैक्षणिक एवं शिक्षण प्रशिक्षण योग्यता का चयन, तो यहाँ पर 50% अंकों के साथ स्नातक उपाधि तथा शिक्षा स्नातक बीएड जिसने राष्ट्रीय अभ्यातक, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके लिए ये क्वालिफिकेशन चाहिए था। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पर चॉइस फिलिंग और रिसिप्ट इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों प्राथमिक शिक्षक संयुक्त काउंसलिंग के पदों पर नियोजक अंतर्गत चॉइस फिलिंग के संबंध में अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि अधिकतम कितनी भी शालाओं का चयन किया जा सकता है। यहाँ पर भी स्पष्ट किया जाता है कि अभ्यर्थी की नियुक्ति उपरांत पदस्थ पद स्थापना पूरी तरह से प्रशासनिक दिशा निर्देशों के अधीन है तथा यह कतई आवश्यक नहीं है कि अभ्यर्थी को उसके द्वारा वांछित शाला में ही पदस्थ किया जाए। तो यहाँ पर आप जितने जगह भी नाम सेलेक्ट करना है, जितनी जगह चॉइस कर सकते हैं आपको करना है। फिर यहाँ पर दोस्तों आप जैसी चॉइस फिलिंग पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपकी जो चॉइस फिलिंग का ऑप्शन है वो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको ध्यान से समझना है। तो दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपको समझ में आ जाए। तो यहाँ पर आपको ऑल डिस्ट्रिक्ट, तो यहाँ से आपको एक ऑप्शन है ऑल डिस्ट्रिक्ट, इस पर सेलेक्ट करके आप ऑल डिस्ट्रिक्ट में जितने भी है वो आ जाएंगे। अगर आप कोई एक डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट करेंगे, जैसे मान लीजिए आपको यहाँ पर भोपाल चाहिए तो भोपाल सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर सारे जो भोपाल के हैं वो आपको यहाँ पर स्कूल आ जाएंगे। उसके बाद में यहाँ पर आपको सिर्फ S E D D P I चाहिए या टी डब्ल्यू डी, आप अपनी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। मान लीजिए आपको कोई एक डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है और उसमें यहाँ पर आपको बोथ दोनों के आ जाएंगे। यहाँ पर T department T W D का भी आ रहा है और उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे की साइड में आप देख सकते हैं एस ई डी वाले भी आ रहे हैं, तो दोनों यहाँ पर मिक्स है। तो आप यहाँ पर चाहो तो कोई एक डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद में जैसे आपको भोपाल सेलेक्ट करेंगे तो जैसे मान लीजिए आपको ये वाला स्कूल चाहिए सबसे पहले, तो यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, आपको जो स्कूल पहले चाहिएगा जो उसी का नाम पहले आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो आपको यहाँ पर मिनिमम 50 कर देना है, आप जितने ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप चाहो तो एक ही ज़िले के कर सकते हैं या फिर आप चाहो तो 4-5 ज़िले के भी कर सकते हैं। जैसे आपको ये चाहिए तो इस पर आपको टिक कर देना है। तो यहाँ पर आपका जो स्कूल का नाम है ऐड हो जाएगा। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर मान लीजिए फिर आपको ये वाला चाहिए तो आपको सेकंड नंबर पे ये आ जाएगा। उसी उसके बाद में फिर आपको टी डब्ल्यू डी को छोड़ के मान लीजिए आपको नीचे की साइड में जाना है, एस ई डी चाहिए, मान लीजिए आपको ये वाला स्कूल चाहिए तो आपको इसको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर थर्ड नंबर पे आ जाएगा। इसी प्रकार से यहाँ पर फिर इसको सेलेक्ट करना है।
फिर मान लीजिए आपको एक ज़िले में भोपाल में चार चाहिए, फिर आपको यहाँ से दूसरा ज़िला चाहिए तो यहाँ पर अपना दूसरा ज़िला सेलेक्ट करेंगे और वहाँ पर फिर आपको इसी तरीके से जो भी स्कूल चाहिए वो यहाँ पर अपने सीक्वेंस के हिसाब से आपको जो पहले चाहिए वो पहले सेलेक्ट करना है। तो फिर उसके बाद में मान लीजिए आपको इनमें से भी कोई ऊपर नीचे करना है तो दोस्तों आपको मान लीजिए ये कॉलेज ये वाला आपको ये स्कूल ऊपर करना है तो इस एरो से यहाँ पर इस तरीके से ऊपर ले जा सकते हैं, ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको मिनिमम 50 स्कूल का नाम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, जितने ज़्यादा से ज़्यादा करोगे उतना आपको प्रॉफिट रहेगा। तो इस तरीके से आपको अपना जो पहले चाहिए वो पहले सेलेक्ट करना है स्कूल का नाम। उसके बाद में आपको यहाँ पर सबमिट बटन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों क्रम को सुरक्षित परिवर्तन कर चुने गए स्कूल का नाम, यहाँ पर आपने जो चॉइस की थी वो सारे स्कूल के नाम आ जाएंगे। अगर आप कुछ चेंज करना चाहते हैं तो चेंज प्रेफरेंस कर सकते हैं। सेव करने के बाद में फाइनली चेंज नहीं होंगे तो उसके बाद में सेव प्रेफरेंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपने जो भी स्कूल चॉइस किए थे वो उसकी सारी लिस्ट इस तरीके से आ जाएगी। उसके बाद में यहाँ पर आपका जो फ़ी डिटेल्स, तो आपको यहाँ पर दोस्तों विभागीय शुल्क फिफ्टी रुपये, प्रोसेसिंग शुल्क सौ रुपये, कुल शुल्क सेवा कर सहित एक सौ पचास रुपये की आपको पेमेंट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर one O T P send on registered mobile number पर वन टाइम ओ टी पी जाएगा, उसके बाद आप पेमेंट कर पाएंगे। तो आपको send O T P to proceed वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर दोस्तों आप जैसे ही सेंड ओ टी पी करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एंटर ओ टी पी, तो यहाँ पर आपको जो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर ओ टी पी जाएगा। ओ टी पी यहाँ पर डाल के आपको प्रोसीड टू पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आप जैसे ही इस फॉर्म की पेमेंट करेंगे फाइनली तो आपकी चॉइस लॉक हो जाएगी। तो दोस्तों आप जैसे ही फाइनली पेमेंट कर देंगे तो यहाँ पर फिर आपको प्रिंट बटन दिखेगा, यहाँ से आपको अपनी जो रसीद है चॉइस फिलिंग की वो यहाँ पर डाउनलोड कर लेना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे ही आपकी पेमेंट होगी तो ट्रांजैक्शन डेट, ट्रांजैक्शन आईडी और यहाँ पर क्यूआर कोड जनरेट हो जाएगा। तो इसका आपको प्रिंट आउट निकाल के सेव करके अपने पास में रख लेना है। तो यहाँ से दोस्तों मान लीजिए आपको कुछ एडिट करना चाहते हैं पेमेंट के बाद में, तो यहाँ पर चॉइस फिलिंग एडिट का ऑप्शन है, आप बाद में भी पेमेंट के बाद में यहाँ से एडिट कर सकते हैं। दोस्तों इस तरीके से आप मध्य प्रदेश शिक्षक संविदा वर्ग थ्री प्राथमिक शिक्षक के लिए अपनी चॉइस फिलिंग घर बैठे आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, जिससे इससे रिलेटेड आगे भी आपको वीडियो मिल सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।